रिपोटर की माने तो S.P. अक्षे कुमार के कारणा में मानपुर मोहला की जनताने देखे हैं अब कोंडा गाउं जिले की जनता भी देखेगी कोंडा गाउं पलिस की अंतरराजी गांजा तसकर पर बड़ी कारवाही थाना केस काल दोरा कारण से गांजा तसकरी करते जारखन्यवासी एक आरोपी को किया गया गिरफतार आरोपी के कज़े से तसकरी में प्रियुक्त कार एवं 123 लोग गांजा किया गया जब्त जब्त गांजा की अनुमानिक कीमत लगभग 12 लाक रुपे कोंडा गाउं पुलिस अधिचिक श्रीवाह अक्षेक मार ने अवयत मादक पदार्कों की तसकरी रोखने है तो जिले के सभी थानों को लगातार MCP की कारवाही करते हुँ संदिक्द बाहनों को चेक करने के आदेश दिये हैं एडिशनल SP कोंडा गाउं श्री दौलत राम पूरती एवं एडिशनल SP स्री शोभाराज अगरवार के मार्च दर्शन में आज तिरांक 11-6-2030 को थाना केशकाल द्वारन नेसनल हाईवे पर संदिक्द बाहनों के चेकिंग के जा रही थी चेकिंग के दौरान जगदलपूर की ओर से आ रही शंदिक्द स्विफ्ट डिजायर कार क्रमांग JH08BD8837 को रोकर तलासी लेने पर कार के डिग्गी में भूरे रंग के 56 पैकेट में अवैद मादक पदार्थ गांजार रखा मिला जिसका पुलबजन 123 की लोको गवाहों के समक्ष जप्त किया गया बाहन चालब क्रिश्न कुमार पाल को गरफतार कर आरोपी के विरुद थानक के सकाल में अपराद क्रमांग 44 बटा तेस धारा बेस भी NDPC Act पंजी वद्ध कर विवेचरा की जा रही है एवं गरफतार आरोपी क्रिश्न कुमार पाल को आज दिनांग 11-6-2030 को माने नियन आया लेके समक्ष पेस किया जाएगा गोगनी सैनिक की भूमिका सरहानिये रही